How did British end Mughal Rule? Study IQ में आपका स्वागत है. मेरा नाम है आदेश सिंग. आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि Britishers ने Mughal Rule को कैसे खत्म किया. जो काम अफगान, राजपूत और मराथाज नहीं कर पाए, वो दूर देश से आए अंग्रेजों ने कैसे कर दिखाया? इसका उत्तर जानने के लिए आपको 17th और 18th century AD में चल रहे power struggle और socio-economic situation को अच्छे से समझना होगा. और इसको समझने के लिए आज के इस lecture में हम reference लेंगे चानक के नीति का, जिसके कुछ principles जैसे साम, दाम, तंड, भेद को कहीं न कहीं Britishers ने अपनी strategy में न जानते हुए अपनाया. दोस्तों, चानक के नीती में सामकार्थ, persuasion, दाम का मतलब buyout या bribe करना, दंड कार्थ, punishment, और भेद का मतलब divide and rule से होगा. आईए अब Britishers की strategy पर विस्तार से चर्चा करते हैं. Britishers, the modern चानक क्या. कहानी की शुरुआत होती है 1680 से. कुछ English merchants आपस में मिलकर एक joint stock company यानी East India Company की स्थापना करते हैं. और फिर Queen Elizabeth I के royal charter से उन्हें Eastern World में trade करने का exclusive right मिल जाता है. ट्रेड करने के इरादे से Captain Hawkins और उनके बाद Thomas Rowe, मुगल Emperor जहंगीर के दरबार में आते हैं. वो उन्हें धेड सारे gifts देते हुए England के साथ trade करने के फाइदे भी बताते हैं. पहले तो जहंगीर कुछ nobles और Portuguese के दबाव में East India Company को कोई भी royal favor देने से इनकार कर देते हैं. परंतु Britishers की consistent persuasion, मुगल Empire को trade और tax collection में होने वाले फाइदे के कारण आखिरकार जहांगीर royal permission दे देते हैं. इसको हम चानक के नीती की परिभाशा में साम कहते हैं. शाही फर्मान यानि Emperor's Order के अनुसार, East India Company को annual payment के बदले, पूरे मुगल सामराज्य में factories खोलने और trade करने की इजाज़त मिल जाती है. शाही फर्मान मिलने के बाद, Britishers एक-एक कर सूरत, Madras, Bombay, Calcutta, पटना इत्यादी जगहों पर अपनी factories स्थापित कर देते हैं. धीरे धीरे profitable trade, rule of law और better contract enforcement के कारण इन factories के around cities flourish करने लगती हैं. और दूर-दूर से Indian merchants और bankers इन cities की तरफ आकरशित होने लगते हैं. लेकिन अब Britishers की ambitions बढ़ने लगती हैं. पहले उनका interest सिर्फ trade में था, पर अब उन्हें लगने लगा कि political power को capture करने से उनका trade करना और आसान और profitable हो जाएगा. इसी लालच में East India Company 1686 AD में औरंग्जेब के खिलाफ जंग छेड़ देती हैं. पर अंग्रेजों की सेना औरंग्जेब के सामने टिक नहीं पाती और बुरी तरीके से हार जाती हैं. इस लड़ाई में हुई हार के बाद Britishers को अच्छे से समझ आ जाता है कि mighty Mughal Empire को हराने के लिए persuasion, bribe और punishment के साथ-साथ divide and rule policy यानि भेद नीती का भी इस्तिमाल करना पड़ेगा. सबसे पहले Britishers और अंग्जेब के सामने हाथ जोड़ कर माफी मांगते हैं और आगे ऐसी भूल ना करने की कसम खाते हैं. और अंग्जेब भी Indian craftsmen और economic interests को ध्यान में रखते हुए 15,000 रुपय का जुर्माना लगा कर Britishers को माफ कर देते हैं. और ये माफी English East India Company के लिए आगे चल कर बहुत क्रूशल लाइफ लाइफ लाइन साबित होती हैं. 1707 AD में और अंग्जेब के मरने के बाद succession conflict शुरू हो जाता है. और कई weak emperors के गद्दी समहलने के कारण मुगल empire decline होने लगता है, जिसका direct फाइदा Britishers को होता है. आएए देखते हैं Britishers ने इस power struggle का कैसे फाइदा उठाया. Weak Successors and the Power Struggle Weak Successors की presence में मुगल court, conspiracies और power struggle का गड़ बन जाता है. ऐसी नाजुक स्थिती में Emperor Farukh Siyar 1717 AD में Britishers को एक शाही फर्मान इशू करते हैं. इस फर्मान के अनुसार एक annual payment के बदले East India Company को पूरे मुगल territory में duty-free trade करने की इजाज़त मिल जाती है. इसके अंतरकत, Britishers अपने goods पर दस तक यानि की duty-free permit इशू कर सकते थे, जिसे देखकर कोई भी local ruler उस पर extra tax नहीं लगा सकता था. पर Britishers इस दस तक सिस्टम का misuse करने लगते हैं. ये देखकर Bengal के नवाब्स, Britishers को दस तक का misuse करने से रोग देते हैं. और Bengal में बनी factories को fortify करने से भी मना कर देते हैं. इसी बीच परश्या के ruler नादिर शाह परश्या को बदहाली से निकालने के लिए 1739 AD में भारत पर आक्रमन कर देते हैं. इस समय के मुगल ruler मुहम्मद शाह इस raid के लिए बिलकुल भी prepared नहीं थे. मुगल कोट में चल रही conspiracies के कारण नादिर शाह बहुत ही आसानी से डेली तक पहुँच जाते हैं. और सत्तर करोड की धन संपत्ती, कोहीनूर डायमंड और पीकॉक थ्रोन के साथ परश्या वापस लोट जाते हैं. इस लूट से मुगल एंपरर की prestige को irreparable loss होता है, जिससे डेकन में मराथाज और बिंगॉल में East India Company दोनों को psychological advantage मिल जाता है. पर इन दोनों powers को ये पता था कि मुगल एंपरर को gunpoint पर हटाना बेवगूफी होगी. क्यूंकि मुगल एंपरर भले ही weak हों, पर वो इंडिया की political unity के greatest symbol थे. अवद, बेंगॉल, हाइदराबाद, मराथाज, ब्रिटिशस कोई भी हो, सभी मुगलों की nominal supremacy accept करते थे, जिससे उनके rule को legitimacy मिलती थी. अपनी legitimacy बनाए रखने के लिए, सबसे पहले ब्रिटिशस बेंगॉल के strong ruler यानी की नवाब को हटाने की planning करते हैं. पर ब्रिटिशस अभी भी इतने strong नहीं हुए थे, कि वो बेंगॉल के नवाब सिराज दौला को direct challenge कर सके. इसलिए वो divide and rule policy अपनाते हैं. सबसे पहले ब्रिटिशस बेंगॉल के नवाब के सेनापती मीर जाफर को बेंगॉल के biggest banker जगत सेट की support से अपने साथ मिला लेते हैं. और 1757 AD में हुई battle of plassi को आसानी से जीतने के बाद ब्रिटिशस मीर जाफर को puppet नवाब बना देते हैं. इधर मराथाज जोश में आकर 1759 AD में गद्धी पर बैठे मुगल emperor शाह आलम 2 से मिलकर उन्हें protection देने की पेशकश कर देते हैं. फिर क्या था? मुगल emperor की सारी problems अब मराथाज की problem थी. नादर शाह के मरने के बाद उसका जेनरल एहमद शाह अबदाली फिर से डेली पर raid करने आने आने वाला था. 1761 में अबदाली को रोकने के लिए गई मराथाज की सेना 3rd battle of पानीपत में बुरी तरह से हार जाती है. मराथाज की इसहार के कारण Indian polity में एक political vacuum create हो जाता है. उधर अबदाली भी इतना strong नहीं था कि इस war को जीतने के बाद डेली पर कबजा कर सके. कुछ historians बताते हैं कि 3rd battle of पानीपत से ये तो नहीं डिसाइड हो पाया कि कौन भारत का अगला शासक बनेगा, पर ये जरूर डिसाइड हो गया कि कौन भारत का अगला शासक नहीं बनेगा. Britishers इस political vacuum का पूरा फाइदा उठाते हैं. 1764 में हुई battle of भकसर में, Britishers बेंगौल के नवाब मीर कासिम, मुगल एंपिरर शाहा अलम टू और अवद के नवाब की जॉइंट सेना को हरा देते हैं. और जीतने के बाद हुई treaty of अलाबाद के अंतरगत, Britishers मुगल एंपिरर से बेंगौल, बिहार और ओडिशा के दिवानी राइट्स यानि की revenue collection राइट्स हासिल कर लेते हैं. पर third battle of पानिपत की हार के कुछ सालों बाद ही, मराथा, मैसोर और हैदराबाद, Britishers को jointly dislodge करने की last कोशिश करते हैं, पर Britishers अब चाणंक्यनीती अपलाए करने में expert हो चुके थे. आईए जानते हैं. Breaking the Maratha, Mysore, हैदराबाद Alliance Britishers सबसे पहले Maratha सरदार्ज के बीच हो रही internal power struggle को utilize करते हुए, एक के बाद एक Anglo-Maratha wards में सिंधिया, भोसले, होलकर और गाइकवार्ज को divide कर देते हैं. कुछ से दोस्ती और कुछ से दुश्मनी करते हुए, Britishers Marathas को separate battles में overpower कर देते हैं. धीरे-धीरे सिंधिया और भोसले, Lord Wellesley की subsidiary alliance accept कर लेते हैं, जिसके अंतरगत, Britishers princely states को बाहरी खतरों से बचाने के लिए सेना प्रवाइड करते थे, in return of an annual tribute. वहीं दूसरी तरफ हैदराबाद के निजाम को bribe दे कर, Britishers anti-British alliance के second pillar को भी तोड़ने में सफल हो जाते हैं. इसके कारण Mysore के ruler टीपो सुल्तान अखेले पड़ जाते हैं. और बड़ी ही बहादूरी से लड़ने के बावजूद, 1799 AD में हुए fourth और final Anglo-Mysore war में टीपो सुल्तान वीर गती को प्राप्तो हो जाते हैं. ये तो रही political strategy की बात. Social Economic Policy Front पर भी Britishers, Mughals का suitable alternative प्रवाइड करने की पूरी कोशिश कर रहे थे. आईए समझते हैं कैसे. Social Economic Policies of English East India Company. Mughals हों या Marathas, सभी 18th century Indian powers same old traditional system follow कर रहे थे. उनके major revenue source helpless oppressed peasants यानि किसान ही थे. पर Britishers, Better Trade, Commerce, Land Revenue System और Rule of Law की मदद से Indian population के कुछ sections की loyalty हासिल करने में सफल होने लगते हैं. उदहरण के लिए Lord Warren Hastings के Orientalist Views के कारण कई Indian elite उनके follower बन जाते हैं. वही 1793 AD के Permanent Settlement Land Revenue System से कुछ जमीनदार्स और Money Lenders उनके खास बन जाते हैं. वही Lord Conn Wallace द्वारा किये गए judicial और police reforms, Lord William Bentonk द्वारा English को higher courts की language बना कर मुगल सिस्टम्स को displace करने लगते हैं. इसके अलावा, 19th century में Britishers द्वारा किये गए educational और social reforms के कारण, राजराम मोहनरोय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर जैसे social reformers उनके supporter बन जाते हैं. 1857 का revolt आते आते कुछ upper caste जमीनदार्स, princely states के राजा, urban areas में रहने वाले elites और British army में employed कुछ untouchable castes, British rule के hidden bulwarks बन जाते हैं. इसी legitimacy के कारण, 1857 AD में finally, Britishers एक uncivilized तरीके से मुगल डाइनिस्टी को खत्म कर देते हैं. लास्ट मुगल emperor बहादुर शाज जफर्द II को बंदी बना कर रंगून भेज दिया जाता है. और Major William Hudson सारी हदों को पार करता हुआ, बड़ी ही कुरूरता से अंतिम मुगल राजकुमारों को मौत के घाट उतार देता है. जिस जगह पर ये हुआ, उसे आज भी खूनी दर्वाजा के नाम से याद किया जाता है. आएए अब इस लेक्चर को समराइज करते हैं. समरी ध्यान से देखा जाए तो मुगल्स अपने internal weaknesses, court conspiracies और traditional socio-economic backwardness के कारण 19th century तक militarily irrelevant हो गए थे. पर ब्रिटिशर्स बहुत ही शूडली अपने colonial rule को legitimize करने के लिए मुगल emperors को 1803 से 1857 AD तक सिर्फ एक political front की तरह इस्तिमाल करते हैं. लेकिन एक broader socio-economic and political base तयार होने के बाद, वे 1858 AD के Queen's Proclamation या Government of India Act के साथ मुगल रूल को formally overthrow कर देते हैं. 20th century आते आते इंडियन्स को ब्रिटिशर्स की white man's burden theory में loopholes नजर आने लगते हैं. और एक लंबे freedom struggle के बाद भारत finally rule of constitution के साथ colonial rule से आजाद हो जाता है. दोस्तों, ये थी कहानी Britishers के मुगल्स को displace करने की. History series का ये episode आपको कैसा लगा? मेरे साथ जरूर शेयर करें.